हेई एवरिवान वेलकम टू मैं चानल आज में लेके आए हूँ बिलकुल ऑथेंटिक स्टाइल कश्मिरी दमालू की रेसिपी चीसे हम बीना प्यास लेसून और बहुती कम इंग्रेडिंट से बनाएंगे तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं यहां पर पॉने किलो जितने छोटे साइस के आलू ले लिये है और उसे हाई फ्लेम पे एक विसल आने तक पका लिया है अब इसके छिलके निकाल लेंगे और इसमें हॉल कर देंगे टूथपिक की हेल्प से या फिर फोक से सारे आलू को अच्छे से प्रीक करना है ताकि मसाला अंदर तक महुँच सके अब आलू बिल्कुल रेड़ी है तो एक हांडी में मैंने ओईल लिया है अच्छे से फ्राइ हो सके होतना सारे आलू इसमें add कर देंगे और high flame पे इसे cook करेंगे स्टार्टिंग में इसे touch नहीं करेंगे 38 मिनिट के बाद spatula की help से इसे stir कर लेंगे golden brown color आने तक इसे पका लेंगे अब आलू fry हो चुके है तो एक बार फिर से इसमें haul कर देंगे सबी आलू को अच्छे से prick करने के बाद एक masala ready करते हैं एक simple सा masala है मतलब एक डालचीन का टुपड़त 3-4 हरी इलाइची और एक बड़ी इलाइची को थोड़ा सा कूट लेना है इसे थोड़ी दिर side में रखेंगे और यहाँ पर हांडी में हमने जो oil लिया था उसमें से आदा oil निकाल लेंगे और इसी में तड़का लगाएंगे तो oil गरम होने पर इसमें चीरा, देजपत्ता, लौंग और हमने जो masala कुटे थे वो एड़ कर देंगे अच्छे से मिला लेना है और side में यहाँ पर मैंने दो चमच काश्मेरी लाल मेच पाउडर लिया है और उसमें गरम पानी एड़ करके मिला लिया है वो इसलिए कि तेल में जाके masala जलेना अब इसे तेल में एड़ कर देंगे अच्छे से मिला लेने के बाद इसमें दो तिन टेबल स्कून सॉफ पाउडर और एक चमच इतनी हींग एड़ कर देंगे आधी मिनिट के लिए इसे कुप करेंगे अब इसमें फ्राइ किये हुए आलू एड़ कर देंगे थोड़ी देर हाई फ्लेम रखके इसे अच्छे से मिंक्स कर लेंगे अब इसमें आलू डुबे उतना गरम पानी आड़ कर देंगे अब एक चमच सॉंठ यानी की जिंजर पाउडर और स्वाद अनुसर नमक आड़ करके बोईल करेंगे एक उबाल आ जाने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और धकन धक के 20 मिनिट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे आप चाहो तो उस पर वजन भी रख सकते हो अब 20-25 मिनिट के बाद आप देख सकते हो कि हमारा धर्मालू बिल्कुल रेडी है एक बार स्टोर कर लेंगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे तेज पत्ता निकाल के गर्मा गरम सव कर देंगे तो फ्रेंड्स यह थी बहुती सिंपल काश्मीरी दमालू की रेसिपी आप एक बार जरूर ट्राय करना और अगर अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हीन जय बारत